Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग अपना 100 days of DeepLearning playlist continue करेंगे। अगर आपको याद होगा, लास्ट दो वीडियोस से हम लोग Self Attention का कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं और इस वीडियो में भी हम लोग वही काम कंटिन्यू करेंगे। एक बहुत छोटी सी चीज़ बच गई है आपको समझाने के लिए कि Self Attention में स्केलिंग का कॉन्सेप्ट क्यों यूज़ होता है, वो मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। ऑनेस्टली ये कॉन्सेप्ट है तो बहुत छोटा सा और बहुत सारे लोग इसको पढ़ाते भी नहीं है, बस एक लाइन में जस्टिफिकेशन दे के आगे बढ़ जाते हैं। बट मुझे ऐसा लगा कि यहाँ पे काफ़ी कॉन्सेप्चुअल चीज़ें हैं समझाने के लिए जिससे आपका सॉलिड कॉन्सेप्ट बिल्ड हो सकता है। That is why ये वीडियो बनाया है। कमेंट लिख करके बताना कि आपको ये अप्रोच फ़ायदेमंद लगा या फिर हम स्किप कर सकते थे। So let's start the video.
एक काम करते हैं गाइज, वीडियो को स्टार्ट करने के पहले हमने पिछले वीडियो में क्या किया था वो एक बार डिस्कस कर लेते हैं। सो अगर आपको याद होगा पिछला वीडियो, तो हमने वहां पर एकदम फर्स्ट प्रिंसिपल से Self Attention क्रिएट करने की कोशिश की थी। ठीक है, मैं आपको एक समरी देता हूँ हमने एग्जैक्ट क्या डिस्कशन किया था। मान लो हमारे पास एक सेंटेंस है, मनी बैंक ग्रोज। हमें इसके ऊपर Self Attention अप्लाई करना है। तो प्रोसेस क्या होता है कि आप इस फर्स्ट वर्ड को लेते हो, दैट इज मनी, आप उसका एम्बेडिंग जनरेट कर लेते हो। एम्बेडिंग्स के बारे में हमने काफ़ी डिस्कशन कर रखा है। तो ये जो ई मनी दिखाई दे रहा है ये मनी वर्ड का एम्बेडिंग है। सिमिलरली ये ई बैंक, बैंक वर्ड का एम्बेडिंग है और ई ग्रोज, ग्रोज वर्ड का एम्बेडिंग है। उसके बाद हम क्या करते हैं कि हम तीन मैट्रिसेस लेते हैं। पहले मैट्रिक्स का नाम है डब्ल्यू क्यू, दूसरे मैट्रिक्स का नाम है डब्ल्यू के और तीसरे मैट्रिक्स का नाम है डब्ल्यू वी। ये तीनों matrices are basically matrices of parameters. इसका मतलब यहाँ पे अंदर जो वैल्यू होगी वो training प्रोसेस से डिसाइड होगी, इसके ऊपर बैक प्रोपगेशन अप्लाई होगा। तो हमने क्या किया, हमने मनी वर्ड का जो एम्बेडिंग था उसको एक बार डॉट प्रोडक्ट कराया डब्ल्यू क्यू से, जिससे हमें एक वेक्टर मिला क्यू मनी। हमने एम्बेडिंग को मल्टीप्लाई किया डब्ल्यू के से, जिससे हमें एक दूसरा वेक्टर मिला, और फिर हमने डब्ल्यू वी से भी एक बार डॉट प्रोडक्ट कराया जिससे हमें तीसरा वेक्टर मिला। सो ये हो गया हमारा क्वेरी वेक्टर फॉर मनी, ये हो गया हमारा की वेक्टर फॉर मनी और ये हो गया हमारा वैल्यू वेक्टर फॉर मनी। और ये सेम काम हमने रिपीट किया बाकी के सारे वर्ड्स के साथ। अब आप एक काम क्या कर सकते हो कि सिंस आपके पास तीन क्वेरी वेक्टर्स हैं, one query vector for money, one query vector for bank and one query vector for grows, तो आप उन तीनों को इस तरीके से स्टैकअप करके क्वेरी मैट्रिक्स बना सकते हो। सिमिलरली आप सारे के सारे की वेक्टर्स को स्टैकअप करके की मैट्रिक्स बना सकते हो, और सिमिलरली सारे वैल्यू वेक्टर्स को स्टैक अप करके वी मैट्रिक्स बना सकते हो। और जैसे ही आपके पास ये क्यू, के और वी मैट्रिक्स आ जाता है, अब आपको क्या करना है, Self Attention अप्लाई करने के लिए अपने क्वेरी मैट्रिक्स को के मैट्रिक्स के साथ डॉट प्रोडक्ट करवाना है, जिससे आपको ये पर्टिकुलर मैट्रिक्स मिलता है। इस मैट्रिक्स के ऊपर आप सॉफ्ट मैक्स लगाते हो, जिससे आपको ये मैट्रिक्स मिलता है, और फाइनली इस मैट्रिक्स को आप वी मैट्रिक्स के साथ डॉट प्रोडक्ट कराते हो, जिससे आपको आपका फाइनल कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग मिलता है। यही हमारा नटशेल में समरी है जो हमने लास्ट वीडियो में सीखा। अब अगर आप चाहो तो इस पूरे प्रोसेस को मैथमेटिकली बहुत कॉम्पैक्ट फॉर्म में लिख सकते हो। आपने सबसे पहले क्या किया, क्यू और के मैट्रिक्स का, अ, डॉट प्रोडक्ट कराया। इस प्रोसेस में आपको के मैट्रिक्स को ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा, और फिर आपने इस पूरी चीज के ऊपर सॉफ्ट मैक्स ऑपरेशन लगाया, और फिर जो भी रिजल्ट आया उसको आपने दोबारा से मल्टीप्लाई कर दिया वी मैट्रिक्स के साथ। तो बेसिकली अटेंशन कैलकुलेट करने का फॉर्मूला जो है for any given Q, K and V matrix, वो ये रहा आपकी स्क्रीन पर, right. And this is the summary of our last video. एक सिंगल इक्वेशन में हमने पिछला जो डेढ़ घंटे का वीडियो था उसको समराइज कर लिया। अब मैं आपको बताता हूँ कि हम इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं। इस वीडियो में मैं सबसे पहले आपको एक चीज नोटिस करवाना चाहता हूँ, और वो ये है कि ये तो हमने फॉर्मुलेशन पूरा का पूरा स्क्रैच से डेवलप किया, ठीक है, काइंड ऑफ लाइक हम इन्वेंटर बन गए और हमने फर्स्ट प्रिंसिपल से कोशिश की Self Attention बनाने की। बट जब आप ये बना करके ओरिजिनल पेपर के पास जाओगे, जो बहुत फेमस हमारा पेपर है attention is all you need, यहाँ पर जब आप जाओगे तो आपको पता चलेगा कि जो फॉर्मूला है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी इन लोगों ने एक फॉर्मूला यूज किया है, सब कुछ सेम है। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, सब कुछ सेम है, but there is a difference. What is that difference? That difference is, in fact let me copy this and paste it in the notepad, just so that आप साइड बाय साइड ऑब्जर्व कर पाओ। सब कुछ सेम है, there is only one major difference.
यहां पर हम एक पर्टिकुलर वैल्यू से स्केल कर रहे हैं इस ऑपरेशन को। इस ऑपरेशन को हम स्केल कर रहे हैं with the help of D K, and that is why इस पेपर में हमारे इस अटेंशन को Scaled Dot Product Attention बुलाया गया है। Scaled Dot Product Attention बुलाया गया है। तो हमें बस इस वीडियो में यही समझना है कि फर्स्ट ऑफ ऑल ये डी के है क्या, और फिर इस स्क्वायर रूट ऑफ डी के से डिवाइड करने की ज़रूरत क्यों पड़ी। ऑनेस्टली मैं ये टॉपिक स्किप कर सकता था। आप किसी भी और वीडियो में अगर जाके खोजने की कोशिश करोगे इसका रीज़न, तो वो सिंपली एक लाइन में बता देते हैं कि बिकॉज अनस्टेबल ग्रेडियंट्स ना हो, training अनस्टेबल ना हो, इसलिए हम इस फैक्टर से डिवाइड करते हैं। बट मैं कोई चांसेस नहीं लेना चाहता। मैं आपको एक बहुत बढ़िया इंट्यूशन देना चाहता हूँ कि फर्स्ट ऑफ ऑल क्यों स्केल करने की ज़रूरत पड़ रही है और एग्जैक्टली ये डीके से ही स्केल क्यों किया गया। ये इंट्यूशन मैं आपको इस वीडियो में देना चाहता हूँ। तो I really hope आपको इस वीडियो का वाई समझ में आ गया। अब हम लोग अपना डिस्कशन आगे बढ़ाते हैं। तो चलो गाइस, सबसे पहले मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि ये डीके है क्या। बहुत सिंपल शब्दों में डीके है dimensionality of the K vector, मतलब की वेक्टर। सो हमारे पास जो हर वर्ड था उसके लिए एक कॉरस्पॉन्डिंग के वेक्टर था, राइट। तो बेसिकली इन तीनों वेक्टर्स का जो भी डायमेंशनैलिटी है, अगर ये थ्री डायमेंशन है तो डीके का वैल्यू थ्री हो जाएगा, अगर ये टेन डायमेंशन है तो डीके का वैल्यू टेन हो जाएगा, अगर ये पाँच सौ बारह डायमेंशन के हैं तो डीके का वैल्यू पाँच सौ बारह हो जाएगा। ऑल्सो ये समझाने की शायद ज़रूरत नहीं है कि जो डायमेंशन के मनी का होगा वही के बैंक का भी होगा, वही के ग्रो का भी होगा। इनफैक्ट ये बात मैं आपको और अच्छे से समझा देता हूँ कि के वेक्टर का डायमेंशनैलिटी डिराइव कैसे होता है। बहुत सिंपल है। आप क्या कर रहे हो, आप अपने हर वर्ड का एम्बेडिंग कैलकुलेट कर रहे हो। एम्बेडिंग का खुद एक डायमेंशन होता है, जैसे जो पॉपुलर एम्बेडिंग्स होते हैं जैसे कि वर्ड टू वेक, तो उन सब का लाइक कुछ डायमेंशन होता है। मान लो पाँच सौ बारह डायमेंशन का या टू फिफ्टी सिक्स डायमेंशन का या उससे छोटा डायमेंशन का भी होता है। थोड़ी देर के लिए चीज़ों को सिंप्लीफाई करने के लिए मान लेते हैं कि हम जो एम्बेडिंग्स यूज़ कर रहे हैं वो थ्री डायमेंशनल है। तो इसका मतलब ये भी थ्री डायमेंशनल होगा, ये भी थ्री डायमेंशनल होगा, ये भी थ्री डायमेंशनल होगा। इन शॉर्ट वन बाय थ्री होगा, ठीक है। और एक चीज़ और मान लेते हैं कि ये जो वेट मैट्रिसेस हम यूज़ कर रहे हैं डब्ल्यू क्यू, डब्ल्यू के और डब्ल्यू वी, इन तीनों का भी डायमेंशनैलिटी थ्री क्रॉस थ्री है, तीनों का। वैसे अलग भी हो सकता है, बट हमने चीज़ों को सिंप्लीफाई करने के लिए मान लिया। अब देखो, जैसे ही हम इस एम्बेडिंग का डॉट प्रोडक्ट इस मैट्रिक्स के साथ कराएंगे, तो सिंस वन बाई थ्री है, इसका डॉट प्रोडक्ट हम थ्री बाई थ्री से कराएंगे तो जो आउटकम आएगा वो वन बाई थ्री आएगा। So K money will be one by three. By the way same logic से आपका क्यू मनी भी वन बाई थ्री होगा और वी मनी भी वन बाई थ्री होगा, ठीक है। बट ये अलग भी हो सकता है, ये अलग भी हो सकता है, और ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि आपके मैट्रिसेस का आपने शेप क्या ले रखा है। अगर आपने शेप अलग ले रखा है तो Q money, K money, V money, इन तीनों वेक्टर्स का, अ, डायमेंशनैलिटी अलग होगा। बट हमारे केस में actually D K is equal to D Q is equal to D V equal to three. तो I guess आपको सबसे पहले तो ये समझ में आ गया कि ये डी के है क्या। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा फॉर्मूला ये बन जाएगा softmax of Q K T divided by root over of three multiplied by V. और इसका एक्चुअल मतलब ये हुआ कि जब आप क्यू और के टी का डॉट प्रोडक्ट करते हो, उससे आपको ये जो मैट्रिक्स मिलता है, आप इस मैट्रिक्स के हर वैल्यू को रूट ओवर ऑफ थ्री से डिवाइड कर दोगे। इस स्केलिंग ऑपरेशन का यही मतलब है। और फिर जो भी रिजल्टेंट मैट्रिक्स आएगा उसके ऊपर आप सॉफ्टमैक्स लगाओगे और उससे आपको ये वाला मैट्रिक्स मिल जाएगा। दिस इज द सेटअप, ठीक है। बट अब जो ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन है वो ये है कि वाई हमें ये एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्यों हम one by root over of D K से स्केल करते हैं। This is the question that we have to answer now. अब इस वाई का मैं आपको एक वन वर्ड आंसर दे सकता हूँ, वन वर्ड नहीं एक्चुअली वन सेंटेंस आंसर दे सकता हूँ, और वो सेंटेंस है डॉट प्रोडक्ट का नेचर। मेरा आंसर ये है, अगर आप मुझसे ये पूछो कि हम one by root over of D K से डिवाइड क्यों करते हैं, तो मैं आपको बोलूँगा इसका रीज़न है डॉट प्रोडक्ट का नेचर। अब आप बोलोगे डॉट प्रोडक्ट का नेचर, कुछ बात समझ नहीं आई, तो मैं आपको समझाता हूँ, मैं आपको डिटेल में ये बात समझाता हूँ, बट उसके पहले आपके साथ एक छोटा सा डिस्कशन मुझे करना है। सो ये जो फॉर्मूला आप देख रहे हो, ये जो फॉर्मूला आप देख रहे हो, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हम क्यू के टी कैलकुलेट कर रहे हैं। क्यू एक मैट्रिक्स है और के टी भी एक मैट्रिक्स है। सो बेसिकली हम दो मैट्रिसेस के बीच में डॉट प्रोडक्ट कैलकुलेट कर रहे हैं।
ठीक है, बट अगर मैं आपसे पूछूँ कि इन दो मैट्रिसेस के डॉट प्रोडक्ट के पीछे कितने वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट छुपा है, तो आप क्या बोलोगे? आप इसका आंसर बहुत आसानी से दे सकते हो। ये रहा आपका Q और ये रहा आपका KT। Q तीन वेक्टर्स से मिलके बना है और KT भी तीन वेक्टर्स से मिलके बना है, राइट? तो एसेंशियली जब आप मैट्रिक्सेस, मैट्रिसेस का डॉट प्रोडक्ट कर रहे होते हो, आप behind the scenes multiple vectors का आपस में डॉट प्रोडक्ट कर रहे होते हो। तो हो क्या रहा है कि आप इस वेक्टर का इस वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट कर रहे हो, जिससे आपको ये नंबर मिल रहा है। फिर इसी का आप इसके साथ कर रहे हो तो आपको ये नंबर मिल रहा है। फिर इसी का आप इसके साथ कर रहे हो तो ये नंबर मिल रहा है। फिर आप इसका इसके साथ कर रहे हो, ये नंबर मिल रहा है। इसका इसके साथ कर रहे हो, ये नंबर मिल रहा है। इसका इसके साथ कर रहे हो, ये नंबर मिल रहा है, and so on. So basically आपके पास यहाँ पे तीन वेक्टर्स हैं और यहाँ पे तीन वेक्टर्स हैं, तो टोटल मिला के आप nine vector to vector dot products calculate कर रहे हो और वही नाइन वेक्टर डॉट प्रोडक्ट्स आपको इस मैट्रिक्स में स्टोर्ड मिलेंगे। आई होप आपको ये बात तो क्लियर है। तो इसका मतलब ये है कि जब हमें, जब हमने इन वेक्टर्स को डॉट प्रोडक्ट किया तो मुझे नाइन नंबर्स मिले, because dot products are scalars. हमें नाइन नंबर्स मिले। अब अगर नाइन नंबर्स हैं तो मैं बहुत आसानी से उसका मीन कैलकुलेट कर सकता हूँ। कभी भी आपके पास एक से ज़्यादा नंबर्स हैं, आप उसका मीन कैलकुलेट कर सकते हो, एंड सिमिलरली आप उसका variance भी कैलकुलेट कर सकते हो। सही बात है, अगर आपके पास नाइन नंबर्स हैं या टेन नंबर्स हैं या पचा-, पचास नंबर्स हैं, आप उन सेट ऑफ नंबर्स का मीन और variance कैलकुलेट कर सकते हो। सही बात है। अब मैं आपको समझाता हूँ कि इस स्टेटमेंट का क्या मतलब हुआ, डॉट प्रोडक्ट का नेचर। सो डॉट प्रोडक्ट का नेचर ये होता है कि जब आपके पास लो डायमेंशनल वेक्टर्स होते हैं तो उन वेक्टर्स के डॉट प्रोडक्ट से हमें जो variance मिलता है वो भी लो variance होता है। और जब हम हाई डायमेंशनल वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट कैलकुलेट करते हैं तो उससे हमें हाई variance मिलता है।
एक एग्जाम्पल से आपको ये समझाना चाहूँगा। जैसे यहाँ पर हमारे पास जो वेक्टर्स हैं, मैंने आपको बताया था ये थ्री डायमेंशनल है, तो मैंने तीन थ्री डायमेंशनल वेक्टर्स को एक second three set of three dimensional vectors के साथ डॉट प्रोडक्ट कराया, तो मुझे नाइन डॉट प्रोडक्ट वैल्यूज मिली। बट सिंस ये सब के सब three dimensional as in small dimensional vectors थे, तो ये जो नाइन डॉट प्रोडक्ट वैल्यूज मिली इनका variance स्मॉल होगा। बट let's say अगर ये मेरे वेक्टर्स 512 डायमेंशन के होते तो भी मुझे नाइन डॉट प्रोडक्ट वैल्यूज ही मिलती, but in nine dot product values का जो variance होता वो हाई होता। और ये बहुत सिंपल सी लॉजिकल बात है। खुद सोचो, अगर आपके पास टू डायमेंशनल वेक्टर्स हैं, ठीक है, और ऐसे ऐसे आपके पास पांच सेट ऑफ वेक्टर्स हैं, ये हो गया पहला सेट, दूसरा भी सेट हो गया, ये भी टू डी है, तीसरा भी सेट हो गया, ये भी टू डी है, और इस तरीके से पांचवा सेट है। यहाँ पे हर वेक्टर टू डी है। तो हमने इसका डॉट प्रोडक्ट किया, फिर इन दोनों का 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 किया, और आपको यहाँ पे मिला ए, यहाँ पे मिला बी, यहाँ पे मिला सी, यहाँ पे मिला डी, यहाँ पे मिला ई। ये सब के सब नंबर्स हैं। वर्सेस मेरे पास एक और कंडीशन है, एक और सिचुएशन है जहां पे मेरे पास फिर से फाइव पेयर्स हैं, बट इस बार ये सब थ्री डायमेंशनल है, ये सब के सब थ्री डायमेंशनल है, ठीक है। अब फिर से इसका इसका डॉट प्रोडक्ट किया तो मुझे मिला F G H I J. अब खुद सोच के बताओ, अगर इन पांच नंबर्स का variance है सिग्मा वन स्क्वायर और इन पांचों का variance है सिग्मा टू स्क्वायर, तो किसका variance ज्यादा होगा, किसमें वैरायटी ज्यादा होगी? I guess आप इंट्यूशन के बेसिस पे भी ये बता सकते हो कि थ्री वाले का ज्यादा होगा। तो यही बात मैंने यहाँ पे लिखी है कि अगर आप लो डायमेंशनल वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट निकालते हो, मल्टीपल लो डायमेंशनल वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट निकालते हो, तो उन dot products का variance लो होता है। बट अगर आप मल्टीपल हाई डायमेंशनल वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट निकालते हो तो उन सबका variance हाई होता है।
सिंपल लॉजिक इंट्यूशन से भी आप समझ सकते हो, बट ये सेम बात को प्रूव करने के लिए मैंने एक कोड लिखा और ये कोड का आउटपुट मैंने यहाँ पे पेस्ट कर रखा है। मैंने क्या किया, मैंने थाउजेंड पेयर ऑफ वेक्टर्स लिए, थाउजेंड पेयर ऑफ वेक्टर्स, और ये सारे के सारे वेक्टर्स थ्री डायमेंशनल थे, ठीक है। सो पहला पेयर, दूसरा पेयर, ऐसे कर करके थाउजेंड पेयर्स। फिर मैंने इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट कराया, इससे मुझे एक नंबर मिला, फिर इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट कराया, इससे मुझे एक नंबर मिला, और मैंने इन हजार पेयर्स के बीच में डॉट प्रोडक्ट कराया और मुझे हजार नंबर्स मिले, और मैंने उन हजार नंबर्स का हिस्टोग्राम बनाया। यू कैन सी कि this is the histogram. And आपको जो नोटिस करना है वो ये है कि एक्स एक्सिस पे ये हिस्टोग्राम कितना वेरी कर रहा है, माइनस टू से लेकर के टू। रफली स्पीकिंग ये आपका variance रिप्रेजेंट कर रहा है। अब मैंने ये सेम एक्सपेरिमेंट रिपीट किया। इस बार मैंने क्या किया कि मैंने फिर से थाउजेंड पेयर्स ऑफ वेक्टर्स लिए, बट इस बार मेरा हर वेक्टर टेन डायमेंशनल था। सो फिर से मेरे पास थाउजेंड पेयर ऑफ वेक्टर्स हैं, बट ये सारे वेक्टर्स अब टेन डायमेंशनल है, ठीक है। इन सब का डॉट प्रोडक्ट कराया, फिर से मुझे कुछ नंबर्स मिले, ये थाउजेंड नंबर्स मिले। अब इन थाउजेंड नंबर्स का मैंने फिर से हिस्टोग्राम प्लॉट कराया। फिर से नोटिस करने वाली चीज है एक्स एक्सिस, इस बार आप स्प्रेड देखो, माइनस टेन से टेन है, ऊपर कितना था माइनस टू से टू। और ये एक्सपेरिमेंट मैंने फिर से रन कराया, फिर से मैंने थाउजेंड पेयर ऑफ वेक्टर्स लिए और हर वेक्टर इस बार थाउजेंड डायमेंशन का था, काफी बड़ा। फिर से इन सब का डॉट प्रोडक्ट कराया, इससे मुझे फिर से थाउजेंड नंबर्स मिले, बट ये सारे वेक्टर्स अब थाउजेंड डायमेंशन के थे। और इन थाउजेंड नंबर्स का मैंने जब हिस्टोग्राम प्लॉट किया, अब देखो आप variance माइनस थर्टी से थर्टी चला गया। अब मैंने इन तीनों कर्व्स को जब एक सिंगल हिस्टोग्राम पे प्लॉट किया तो ये जो सबसे अंदर आपको दिखाई दे रहा है ये वो सिचुएशन है जब आपके पास three dimensional, this is three dimensional vectors का डॉट प्रोडक्ट। ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये है टेन डायमेंशनल वेक्टर का। आई एम सॉरी, ये मैंने टेन बोला ना, ये एक्चुअली हंड्रेड है, माई बैड, ठीक है, सो डोंट गेट कंफ्यूज्ड। ये हंड्रेड है और ये जो सबसे बाहर आपको दिखाई दे रहा है ये थाउजेंड डायमेंशन का है। तो नोटिस करने की चीज ये है कि जैसे जैसे आपका डायमेंशन बढ़ रहा है वेक्टर्स का, जैसे जैसे डायमेंशंस बढ़ रहा है तो आपका जो variance है वो भी बढ़ रहा है। And guess what, if there is high variance then it's a problem, in fact it's a big problem. क्यों, वो मैं आपको बताता हूँ। अब हाई variance बड़ी प्रॉब्लम क्यों है, ये समझाने के लिए एक अजम्पशन लेते हैं कि हमारा ये जो Self Attention का कैलकुलेशन है, इसमें हमारे ये जो सारे वेक्टर्स हैं ये हाई डायमेंशनल है। मान लो पाँच सौ बारह डायमेंशन के हैं इंस्टेड ऑफ थ्री डायमेंशन, ठीक है। तो ऑब्वियसली हमें ये जो मैट्रिक्स मिलेगा इसमें नाइन नंबर्स ही होंगे अभी भी, बट इन नाइन नंबर्स के बीच में जो variance होगा वो हाई होगा, वैरायटी बहुत ज़्यादा होगी, कुछ नंबर्स बहुत छोटे होंगे, कुछ नंबर्स बहुत बड़े होंगे। अब हमें करना क्या है कि इन नाइन नंबर्स के ऊपर हमें सॉफ्टमैक्स लगाना है। बेसिकली एस वन वन को पकड़ना है और उसके ऊपर सॉफ्टमैक्स लगाना है, एस वन टू को पकड़ना है, फिर उसके ऊपर सॉफ्टमैक्स लगाना है, हर नंबर के ऊपर हमें सॉफ्टमैक्स लगाना है। अब सॉफ्टमैक्स का भी एक नेचर होता है। सॉफ्टमैक्स का नेचर ये होता है कि अगर आप इसको थोड़ा भी बड़ा नंबर देते हो, by the way first of all मैं आपको बताता हूँ सॉफ्टमैक्स करता क्या है। सॉफ्टमैक्स को अगर आप एक सेट ऑफ नंबर्स देते हो तो वो उन नंबर्स को प्रोबेबिलिटीज में कन्वर्ट करता है सच दैट उन सभी का सम हंड्रेड परसेंट या फिर वन के बराबर होता है। सॉफ्टमैक्स का यही काम है। बट सॉफ्टमैक्स सिंस एक्सपोनेंट्स पे डिपेंड करता है तो उसका एक नेचर ये है कि अगर आप उसको बड़े नंबर्स दोगे तो वो बहुत झट से उसको बड़ी प्रोबेबिलिटीज की तरफ फेंकेगा, और अगर आप उसको छोटे नंबर्स दोगे तो वो बहुत जल्दी उनको वन की तरफ भेजेगा, लाइक स्मॉलर प्रोबेबिलिटीज की तरफ भेजेगा। ठीक है, ये एग्जांपल मैं आपको एक्चुअली दिखा सकता हूँ। ये मैंने सॉफ्टमैक्स का एक फंक्शन क्रिएट कर रखा है। अब यहाँ पर अगर मैं ऐसे नंबर्स भेजूं जिनके बीच में variance ज़्यादा नहीं है, इन दोनों के बीच में ज़्यादा variance नहीं है, दोनों बराबर के नंबर्स हैं, तो आप नोटिस करोगे कि this is the result that you are getting. बीच बीच की प्रोबेबिलिटीज है, ना बहुत दूर गया ना बहुत पास आया, आसपास में ये प्रोबेबिलिटीज। बट अगर मैं ऐसे नंबर्स भेजूं जिनके बीच में बहुत variance है, जैसे वन और टेन, तो सॉफ्टमैक्स का नेचर क्या है कि वो बड़े वाले को बहुत हाई प्रोबेबिलिटी दे रहा है और छोटे वाले को बहुत लो प्रोबेबिलिटी दे रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये जो नंबर्स हैं इनके बीच में बहुत हाई variance हुआ तो सॉफ्टमैक्स क्या करेगा, बाय डिफॉल्ट यहाँ पर कुछ नंबर्स को बहुत हाई प्रोबेबिलिटी दे देगा और कुछ नंबर्स को बहुत लो प्रोबेबिलिटी दे देगा। I hope आपको समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे कुछ नंबर्स बहुत ही बड़े हो जाएंगे और कुछ नंबर्स बहुत ही छोटे हो जाएंगे, मतलब गैप बहुत बढ़ जाएगा। अब आप सोचोगे कि गैप बढ़ गया तो क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम ये है कि हम इस पूरे प्रोसेस को ट्रेन कर रहे हैं जैसे हम किसी भी और न्यूरल नेटवर्क को करते हैं। इसका मतलब ये है कि हम बैक प्रोपोगेशन लगा रहे हैं। बैक प्रोपोगेशन में हम ग्रेडियंट कैलकुलेट कर रहे हैं और उस ग्रेडियंट कैलकुलेशन के बेसिस पे हम वेट्स को अपडेट कर रहे हैं। बट जैसे ही इस मैट्रिक्स में बैक प्रोपोगेशन को ये दिखाई देगा कि कुछ नंबर्स बहुत बड़े हैं, तो ऑटोमेटिकली training का जो पूरा फोकस है वो इन बड़े नंबर्स को सही करने में चला जाएगा और जो छोटे नंबर्स हैं वो इग्नोर होने लग जाते हैं। और जैसे ही वो इग्नोर होने लग जाते हैं तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग जो पैरामीटर्स हैं उनके ऊपर वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम लगने लग जाता है। बेसिकली उनका ग्रेडियंट बहुत ही स्मॉल हो जाता है और ग्रेडियंट अगर स्मॉल हो गया तो वो पैरामीटर्स अपडेट होंगे ही नहीं, और अपडेट नहीं होंगे तो बेसिकली आपका training प्रोसेस खराब हो गया। अगर इस पूरे सिनेरियो को मैं आपको एक एनालॉजी के थ्रू समझाना चाहूँ तो इमेजिन करो एक क्लासरूम है, एक क्लासरूम है और उस क्लासरूम में आपके पास बच्चे बैठे हुए हैं और बच्चों को डाउट्स आ रहे हैं जो वो टीचर से पूछना चाहते हैं। बट प्रॉब्लम क्या है कि इस क्लास में बच्चों की जो हाइट है उसका variance बहुत ज़्यादा है। इसका मतलब कुछ बच्चे बहुत ही लंबे हैं और कुछ बच्चे कम हाइट के हैं, variance बहुत ज़्यादा है। तो अब टीचर ने जैसे ही बोला कि हाथ खड़ा करके पूछो, तो जो लंबे बच्चे हैं वो अपना हाथ खड़ा करेंगे और सिर्फ लंबे बच्चे दिखाई देंगे। तो टीचर ऑटोमेटिकली क्या करेगा, सिर्फ लंबे बच्चों के डाउट्स क्लियर करेगा। तो ओवर टाइम क्या हो रहा है कि जो छोटे बच्चे हैं इनके डाउट्स सॉल्व नहीं हो रहे हैं।
तो ओवरऑल क्लास जो है वो सिर्फ किससे सीख पा रही है, ये जो लंबे बच्चे हैं इनके जो डाउट्स हैं उन्हीं के थ्रू लर्निंग हो पा रही है, छोटे बच्चों के डाउट्स इग्नोर हो जा रहे हैं। यहाँ पे एग्जैक्टली सेम काम हो रहा है। अब इमेजिन एक ऐसा क्लासरूम जहाँ पे सारे बच्चों की हाइट ऑलमोस्ट बराबर है, मतलब variance बहुत कम है। तो टीचर ने जैसे ही बोला भाई हाथ खड़ा करो, तो उसको सारे बच्चे दिखाई दे रहे हैं, तो वो सारे बच्चों से डाउट पूछेगा और सबका डाउट क्लियर करेगा। तो इस क्लास की जो लर्निंग होगी वो और अच्छी होगी, because यहाँ पे और ज़्यादा वेराइटी के डाउट्स सॉल्व हो रहे हैं। तो यहाँ पर ये सेम चीज़ हो रही है। सिंस इनमें से कुछ नंबर्स बहुत बड़े हो गए तो training प्रोसेस पूरा फोकस कर रहा है उन नंबर्स को ठीक करने का, और ये जो छोटे वाले नंबर्स हैं वो इग्नोर हो जा रहे हैं। इग्नोर होने का मतलब होता है कि इनके जो ग्रेडियंट्स हैं वो बहुत स्मॉल हो जा रहे हैं और वो अपडेट नहीं हो रहे। तो बेसिकली ये लोग training प्रोसेस का पार्ट ही नहीं बन पा रहे और training प्रोसेस सिर्फ बड़े नंबर्स पे फोकस कर रहा है। बट अगर किसी तरीके से हम ये मेक श्योर कर पाए कि यहाँ पे ये जो सारे नंबर्स हैं, ये जो सारे नंबर्स हैं, इनका variance हम रिड्यूस कर पाए, अगर, अगर हम इनका variance रिड्यूस कर पाए तो फिर ऑटोमेटिकली जब सॉफ्टमैक्स लगेगा तो ऐसी प्रोबेबिलिटीज असाइन होंगी जो बराबर बराबर की होंगी, एक्सट्रीम्स पे नहीं होंगी। तो फिर training प्रोसेस क्या करेगा, सबके ऊपर बराबर फोकस करेगा, और जब सब पे बराबर फोकस होगा तो जो training का रिजल्ट निकल के आएगा वो भी बहुत अच्छा होगा। तो हमारा अब जो प्रॉब्लम है वो ये है, एक बार मैं प्रॉब्लम डिफाइन कर देता हूँ कि बहुत हाई डायमेंशन होने की वजह से ये जो नाइन नंबर्स हैं इनका variance हाई हो गया। इनका variance हाई होने की वजह से जब हमने सॉफ्टमैक्स लगाया तो सॉफ्टमैक्स की जो प्रोबेबिलिटीज आई वो बहुत एक्सट्रीम्स पे आई, या तो 99% के आसपास या फिर 1% के आसपास। अब इन एक्सट्रीम प्रोबेबिलिटीज से प्रॉब्लम क्या हुई कि training का सारा फोकस बड़े वाली प्रोबेबिलिटीज पे चला गया, छोटे वाली इग्नोर हो गई, वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम अप्लाई हो गया और सबका सब फोकस बड़े नंबर पे। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का सिंपल तरीका तो ये होता है कि आप हाई डायमेंशनल एम्बेडिंग्स लो मत, लो डायमेंशनल एम्बेडिंग ले लो। But guess what, low dimensional embedding में आप ज़्यादा यूजफुल इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाओगे, आपको हाई डायमेंशनल एम्बेडिंग्स तो रखनी पड़ेंगी। अगर हाई डायमेंशनल एम्बेडिंग है तो यहाँ पे हाई variance आएगा। तो हमें बस किसी तरीके से यहाँ पे इस, इस, इस मैट्रिक्स में जो variance है इसको लो करना है। अब खुद सोचो यहाँ पे हम इस variance को लो कैसे कर सकते हैं। जैसे ही हम ये वाला variance लो कर देंगे तो सॉफ्टमैक्स लगाने पे जो प्रोबेबिलिटीज होंगी वो भी थोड़ी सी ऐसा कंपेरेबल टाइप की आएंगी और हमारा training प्रोसेस सही से होगा, एज इन स्टेबल training होगी। तो हमारा पूरा फोकस है इस मैट्रिक्स का variance को लो करना। कैसे, नेक्स्ट देखते हैं। सो गाइज, प्रॉब्लम तो समझ में आ चुकी है। प्रॉब्लम ये है कि बड़े एन वैल्यूज के लिए, एज इन बड़े एन मतलब एन क्या है यहाँ पे, वेक्टर्स का डायमेंशन, बड़े एन वैल्यूज के लिए ये जो मैट्रिक्स है, इस मैट्रिक्स के अंदर जो नंबर्स हैं उसका variance हाई हो जा रहा है, जो अनडिजायरेबल है और हमें इसको रोकना है। तो सिंपल शब्दों में हमें इन सेट ऑफ नंबर्स का variance कंट्रोल करना है। अब अगर मैं आपसे पूछूं एकदम सिंपल सा सवाल कि अगर आपके पास कुछ नंबर्स हैं, उनका कुछ variance है, तो उसको रिड्यूस करने का क्या तरीका होता है? बहुत सिंपल सा सवाल है, I guess आपको पता है, ये शायद कोई बच्चा भी आंसर कर देगा। ये देखो, मेरे पास ये कुछ नंबर्स हैं, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, और जब मैंने इनका variance निकाला तो वो variance आया चार सौ, टू हाई। मुझे इसको रिड्यूस करना है, तो मैं इन नंबर्स में क्या बदलाव कर सकता हूँ जिससे variance रिड्यूस हो जाए? बहुत सिंपल है, I guess आप सोच पा रहे हो, स्केल कर दो। देखो मैंने क्या किया, मैंने सारे नंबर्स को टेन से डिवाइड मार दिया, तो अब मेरे पास आ गया one two three four five six seven. और अब मैंने जब इसका variance निकाला तो variance कितना आ रहा है, चार, घट गया variance। सेम चीज हमें भी यहाँ करनी है कि हमें जब ये मैट्रिक्स मिल जाए, हमें इस मैट्रिक्स की हर आइटम को किसी नंबर से डिवाइड करना है। उससे क्या होगा, इस मैट्रिक्स का variance ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएगा। ठीक है, ज्यादा बड़ा क्वेश्चन ये है कि हमारा स्केलिंग फैक्टर क्या होगा। यहां पे तो हमने दस से डिवाइड कर दिया, यहां पे हम किस चीज से डिवाइड करेंगे, ये बड़ा क्वेश्चन है। और ये समझाने में ना मुझे थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, बिकॉज ये आसान नहीं है समझना कि एग्जैक्टली क्या चीज से डिवाइड करोगे आप यहाँ पे हर नंबर को, जिससे आप अपना variance रिड्यूस कर पाओ, कंट्रोल कर पाओ। अब वो स्केलिंग फैक्टर क्या होगा ये समझने के लिए हमें इस प्रॉब्लम को थोड़ा अलग पर्सपेक्टिव से एक बार देखना पड़ेगा। Let me explain. सो हमारा प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे ये जो नंबर्स हैं, इन नंबर्स का variance बढ़ जाता है जैसे ही हम ये एन बढ़ाते हैं।
ठीक है, बट अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ पे हर नंबर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, जैसे ये नंबर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये नंबर रिप्रेजेंट कर रहा है इस वेक्टर और इस वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट। इसको मैं अगर we one बुलाऊं, इसको we to बुलाऊं, इसको we three बुलाऊं, इसको we four, इसको वी फाइव और इसको वी सिक्स, तो बेसिकली we one और we four का डॉट प्रोडक्ट से ये नंबर मिला, we one और वी फाइव के डॉट प्रोडक्ट से ये नंबर मिला, एंड सो ऑन। मैं ये बोल रहा हूं कि अगर इन वेक्टर्स का डायमेंशन इंक्रीज होता है तो जो भी नंबर्स आ रहे हैं उनका variance भी इंक्रीज होता है। ये हमने मल्टीपल टाइम्स डिस्कस कर लिया, बट मैं आपको ये बात मैथमेटिकली क्वांटिफाई करके दिखाना चाहता हूं कि कितना इंक्रीज होता है। ये हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो थोड़ी देर के लिए हमारा जो डिस्कशन होगा उसके लिए हम पूरे के पूरे इस मैट्रिक्स पे फोकस ना करके सिर्फ पहले रो पे फोकस करेंगे, सिर्फ पहले रो पे फोकस करेंगे, because जो प्रॉब्लम पूरे मैट्रिक्स की है वही प्रॉब्लम इस रो की भी है। अगर आपने इस रो की प्रॉब्लम सॉल्व कर ली तो आप उसको इस पूरे मैट्रिक्स पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो इस पहले रो के लिए हम कंसिडर कर रहे हैं वेक्टर वन को, वेक्टर फोर को, वेक्टर फाइव को और वेक्टर सिक्स को, because v one with v four gives you this, v1 with v5 gives you this, and v1 with v6 gives you this. ठीक है, अब मुझे ये समझना है कि इन तीन नंबर्स का variance क्या है, मुझे ये समझना है। ठीक है, थोड़ी देर के लिए हम ये मानेंगे कि ये जो सारे वेक्टर्स हैं ये सब के सब वन डायमेंशनल है। मतलब आप ऐसे बोल सकते हो कि v1 A से मिलके बना है, v4 B से मिलके बना है, v5 C से मिलके बना है और v6 D से मिलके बना है। इसका मतलब ये हुआ कि S1 होगा AB, इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट, S12 होगा AC और S13 होगा AD। अब मुझे क्या करना है, इन तीनों का variance कैलकुलेट करना है, राइट। बट हमें सैंपल variance नहीं चाहिए, ये तो यहाँ पे सिर्फ तीन नंबर्स, इनका variance निकालना बहुत आसान है। मुझे पॉपुलेशन variance चाहिए, या फिर थोड़े और टेक्निकल शब्दों में बात की जाए तो मुझे एक्सपेक्टेड variance चाहिए। एक्सपेक्टेड variance का मतलब कि कल को अगर we four के बदले कोई और वेक्टर आ जाए जो कि वन डायमेंशनल है, या फिर वी फाइव के बदले कोई और वेक्टर आ जाए जो वन डायमेंशनल है, तो उससे मुझे कुछ नए नंबर्स मिलेंगे। हो सकता है मुझे एफ जी एक वर्ड एक नंबर मिल जाए, मुझे ई एफ एक नंबर मिल जाए, मुझे के एम एक नंबर मिल जाए। समझ रहे हो ना, अलग अलग नंबर्स हो सकते हैं। ये सारे नंबर्स हैं, ये सारे A B C D numbers के प्लेस होल्डर्स हैं, मतलब समझ रहे हो इस बात को। अ, यहाँ पे अगर थ्री होता, यहाँ पे टू होता, यहाँ पे वन होता, यहाँ पे फोर होता, तो ए बी क्या होता, थ्री टाइम्स टू यानी कि सिक्स। सी क्या होता, अ, ये ए सी क्या होता, थ्री, और ये क्या होता, ट्वेल्व। तो अब मैं variance कैलकुलेट करना चाहता हूँ सिक्स, थ्री और ट्वेल्व का। नहीं, सैंपल variance नहीं कैलकुलेट करना चाहता हूँ, मैं पॉपुलेशन variance कैलकुलेट करना चाहता हूँ। मैं उन सारे पॉसिबल वैल्यूज का variance कैलकुलेट करना चाहता हूँ जो यहाँ पे आ सकती हैं। तो कल को अगर ये वेक्टर बदला, ये नंबर बदला, तो यहाँ वाला नंबर बदल जाएगा। तो मुझे इस डिस्ट्रीब्यूशन का, इस पर्टिकुलर रैंडम वेरिएबल का एक्सपेक्टेड variance चाहिए। तो मैं थोड़ी देर के लिए मान लेता हूँ कि ये जो तीनों नंबर्स हैं A B, A C, A D, ये एक रैंडम वेरिएबल से निकल के आए हैं, and that random variable is X. तो मुझे बेसिकली अब क्या करना है, मुझे वैर ऑफ एक्स निकालना है, ठीक है। The thing is कि वैर ऑफ एक्स मैं नहीं निकाल सकता, तो थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि ये जो रो है, इस रो का एक्सपेक्टेड variance जो होगा वो वैर एक्स होगा, just for the sake of discussion. अब डिस्कशन आगे बढ़ाते हैं। What if मेरे ये जो वेक्टर्स हैं इनका डायमेंशन जो अभी तक वन डायमेंशन था उसको मैं बढ़ा के टू डायमेंशन कर दूं। इसका मतलब ये हुआ कि अब ये वेक्टर शायद ऐसा दिखाई देगा, ए और बी दो नंबर से मिलके, ये जो वेक्टर है ये ऐसा दिखाई देगा दो नंबर से मिलकर के, ये वाला वेक्टर भी ऐसा दिखाई देगा और ये वाला वेक्टर ऐसा दिखाई देगा। और अब जब हम डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो हमें ये वैल्यूज मिलेंगी, A C plus B D, this is a number, ठीक है, दिस इज अ नंबर। इससे हमें मिलेगा A E plus B F, again this is a number, और यहाँ पे मिलेगा A G plus B H, again a number. अब मुझे इन तीन नंबर्स का फिर से variance कैलकुलेट करना है, ठीक है। फिर से मुझे सैंपल variance नहीं चाहिए, ये तो तीन नंबर्स हैं, बट यहाँ तो कोई भी नंबर्स हो सकते थे, राइट। तो मुझे इस रैंडम वेरिएबल का, इसको अगर मैं एक दूसरा रैंडम वेरिएबल बुलाऊं वाई, तो मुझे वैर ऑफ वाई निकालना है, ठीक है। और उससे भी ज्यादा मुझे ये समझना है कि एक्स के variance से वाई का variance ज्यादा होगा या कम होगा। ये क्वेश्चन मुझे, मुझे आपसे पूछना है। एक बार वीडियो पॉज करो और सोचो कि क्या ये रिलेशनशिप ट्रू है।
यस और नो? मैं बोल रहा हूं कि यहाँ पे जो नंबर्स आए, मान लो यहाँ पे सैंपल नंबर्स हैं छः, तीन, बारह और इस तरह के और बहुत सारे नंबर्स हो सकते हैं, तो इन नंबर्स का जब variance निकाला तो वो var of x था। यहाँ पे भी कुछ नंबर्स आ सकते हैं सत्रह, अठारह, इक्कीस, और मैंने जब इन नंबर्स का variance निकाला तो वो var y था। मैं बस आपसे ये पूछना चाह रहा हूं कि इन दोनों सिनेरियोज में से कौन से सिनेरियो में variance ज्यादा होगा। I guess अब आप समझ पा रहे हो, सिंस यहाँ पे आप दो नंबर से मिला करके ये नंबर बना रहे हो, तो सेकंड जो अपना y वाला केस है यहाँ पे variance क्लियरली ज्यादा होगा because एक डायमेंशन ऐड हो गया। कितना ज्यादा होगा? यहाँ पर एक नंबर से मिलके बना है, यहाँ पे दो नंबर से मिलके बना है, तो क्लियरली रफली we can say कि var of y should be रफली two times var of x, रफली speaking. I can not prove this. अब डिस्कशन थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। What if मेरे वेक्टर्स थ्री डायमेंशन के हो जाएं, तो ए बी सी हो जाएगा मेरा we one, इसके बदले आ जाएगा डी ई एफ, इसके बदले आ जाएगा जी एच आई और इसके बदले आ जाएगा के एल एम। ये सारे नंबर्स के प्लेस होल्डर्स हैं। अब मुझे यहाँ पे जो नंबर मिलेगा वो A D plus B C plus C F होगा। यहाँ पे जो नंबर मिलेगा वो A G plus B H plus C I होगा। यहाँ पे जो नंबर होगा वो A K plus B L plus C M होगा, राइट। फिर से ये नंबर्स ही हैं, बट इस बार ये तीन तीन नंबर से मिलके बने। तो अगर इसको मैं एक रैंडम वेरिएबल का आउटपुट मान लूं z, तो मुझे आपसे फिर से सवाल पूछना है कि var of z का रिलेशनशिप क्या ये ट्रू होगा? एंड I guess आप फिर से समझ पा रहे हो कि z का variance y से ज्यादा होगा, y का variance x से ज्यादा होगा, because यहाँ पे आप तीन नंबर से मिलकर के चीजें बन रही हैं, राइट। तो रफली स्पीकिंग फिर से var of z would be three times var of x रफली, ठीक है। तो हमारे इस डिस्कशन से हमें यह समझ में आया कि कल को अगर d डायमेंशंस हो तो जो variance होगा वो होगा d times var of x। और var of x क्या है? Variance अगर आपका डायमेंशन वन होता। इसका मतलब डायमेंशन और variance के बीच में एक लीनियर रिलेशनशिप है। जिस तरीके से डायमेंशन बढ़ता है उसी तरीके से variance बढ़ता है। तो बेसिकली हम जो ये बात लेके चल रहे थे कि डायमेंशन के बढ़ने से variance बढ़ता है, हमने इसको मैथमेटिकली क्वांटिफाई कर दिया।
अगर मैं इसको समराइज कर दूं आपके लिए तो वन डायमेंशन के लिए variance था var x, टू डायमेंशन के लिए variance था two times var x, three dimension के लिए variance था थ्री टाइम्स var x, और जैसे जैसे करके आप डी डायमेंशंस पे गए तो आपका variance हो गया d times var x। And this is the problem कि डायमेंशन के बढ़ने से variance भी बढ़ रहा है लीनियरली। आइडियली ये होना चाहिए कि डायमेंशंस बढ़ता जाए, हमारा variance कांस्टेंट रहना चाहिए। मतलब वन डायमेंशन में भी var x, टू डायमेंशन में भी var x, थ्री डायमेंशन में भी var x और डी डायमेंशन में भी var x। अगर हम ये अचीव कर पाते हैं तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो बेसिकली हमें क्या करना है, हमें इन सारे नंबर्स को, इन सारे नंबर्स को किसी ऐसी चीज से डिवाइड करना है, किसी ऐसी चीज से डिवाइड करना है कि समहाउ variance हमेशा var x ही आए। I guess यहां तक आप चीजें आप समझ पा रहे हो। अब गाइज मैं आपको एक मैथमेटिकल रूल दिखाना चाहता हूँ जो शायद आपने पहले भी पढ़ा होगा। मैथमेटिकल रूल ये है कि if you have a random variable x जिसका variance है var of x and you create a new variable y by scaling x with a constant c, मतलब आपने एक नया रैंडम वेरिएबल बनाया जहां पे आप हर x को किसी वेरिएबल से स्केल कर दे रहे हो, ठीक है। रैंडम वेरिएबल है मतलब उसके अंदर अलग-अलग आउटकम्स होंगे, हर आउटकम को आप c से स्केल कर दे रहे हो लाइक दिस, ठीक है। तो जैसे ही आप ये करोगे तो y का जो variance होगा वो हो जाएगा c square var of x। अब ये एक बहुत मस्त प्रॉपर्टी है, इसको हम लोग यूटिलाइज कर सकते हैं। देखो कैसे, मुझे क्या करना है, मुझे समहाउ किसी ऐसे नंबर से डिवाइड करना है जिससे आउटकम में हमेशा var x ही रहे, डायमेंशन आप कितना भी बढ़ा लो। तो जब हमारे पास वन डायमेंशन था तो यहाँ पे अगर मैं सिंपली वन से डिवाइड कर दूं तो कोई डिफरेंस नहीं आएगा और आउटकम अभी भी var x रहेगा। इस केस पे ये बात एप्लीकेबल नहीं है। बट यहाँ पे मैं क्या करता हूँ कि मैं रूट ओवर ऑफ टू से हर आउटकम को डिवाइड कर देता हूँ। अब सोचो, जब पहले ये नंबर्स थे, जब रूट ओवर टू से हमने डिवाइड नहीं किया था तो इस सिस्टम का variance आ रहा था two times var of x। तो जैसे ही मैं रूट ओवर ऑफ टू से डिवाइड करूंगा तो ऑटोमेटिकली इस सिस्टम का variance क्या हो जाएगा? डू यू रिमेंबर, अगर x का variance var x है तो सी एक्स का variance क्या होगा, सी स्क्वायर वैर एक्स। तो गोइंग बाय दैट लॉजिक, जब हमारा y था तो हमारा variance वैर y था जो कि टू टाइम्स वैर एक्स था। तो जैसे ही हमने y divided by root two किया तो हमारा वैर y क्या हो जाएगा, वन बाई टू वैर y, और one by two var y multiplied by two times var x क्या हो जाएगा, ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा और हमें वैर एक्स मिल जाएगा। सो जैसे ही मैंने रूट टू से डिवाइड मारा तो मुझे जो आउटकम मिला variance का वो वैर एक्स ही मिला। नोटिस करना टू डायमेंशन के लिए भी वैर एक्स हो गया। सिमिलरली थ्री डायमेंशन में मैं क्या करूंगा, रूट ओवर ऑफ थ्री से डिवाइड करूंगा, रूट ओवर ऑफ थ्री से। फिर से नोटिस करना, z जब था तो variance वैर z था जो कि रफली इक्वल है थ्री टाइम्स वैर एक्स के। जैसे ही मैंने one by root three times z किया तो ये हो जाएगा वन बाई रूट थ्री का square var z, basically one by three times three times var x, ये थ्री और ये थ्री कैंसिल हो जाएगा और इस सिस्टम का भी variance कितना आ जाएगा, एक्स। अब कोइंसिडेंटली आप ये नोटिस करो कि यहाँ पे जो टू है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, टू डायमेंशंस। यहाँ पे जो थ्री है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, थ्री डायमेंशंस। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मेरे पास एक वेक्टर है जिसमें डी डायमेंशंस हैं तो उसका variance एक्स ही रहे, वैर एक्स ही रहे, इसके लिए मुझे उसके हर वैल्यू को, मतलब ये जो आउटकम है इसकी हर वैल्यू को वन बाय रूट डी के से डिवाइड करना पड़ेगा, वेयर के is keys का डायमेंशन। हमारे केस में कीज और क्वेरीज वैल्यू सबका डायमेंशन सेम है। तो जो भी है, ये रहा हमारा एक्सप्लेनेशन। हमने जस्ट मैथमेटिकली प्रूव कर दिया कि क्यों आपको, हाँ, बहुत ही ज्यादा डिस्कशन किया हमने। यहाँ पे हम कहीं पे थे, या हम वन बाय रूट डी के से डिवाइड क्यों करते हैं। ऑल्सो अभी हम लोग सिर्फ एक रो की बात कर रहे थे, बट ये काम आप तीनों रोज के ऊपर कर सकते हो। इन शॉर्ट आपको इस पूरे मैट्रिक्स को वन बाय रूट डी के से डिवाइड करना है और इससे आपका variance, कितनी भी डायमेंशन के वेक्टर्स आप यहाँ पे ले लो, will always be var x, बढ़ नहीं रहा है, जैसा है वैसा ही रह रहा है। तो I really hope आपको ये पूरा का पूरा मैथमेटिकल जस्टिफिकेशन पहले तो पढ़ने में मजा आया और दूसरा समझ आया। तो एक बार समराइज कर लेते हैं। हमने जो Self Attention मॉडल डेवलप किया था पिछले क्लास में, उसमें बस एक स्टेप ऐड हो गया। हम क्या करते हैं, हम क्यू मैट्रिक्स को के मैट्रिक्स के साथ डॉट प्रोडक्ट करते हैं, जिससे हमें ये मैट्रिक्स मिलता है। इस मैट्रिक्स में variance का प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम स्केलिंग करते हैं by the factor of one divided by root over of D K. D K is dimension of keys.
और उससे हमें ये इंटरमीडिएट वेक्टर मिलता है जिसके ऊपर हम सॉफ्ट मैक्स लगाते हैं, जिससे हमें ये वेक्टर, ये मैट्रिक्स मिलता है, और फिर उसको हम वैल्यूज के साथ जब डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो हमें हमारा Self Attention, अ, ये मिल जाता है, कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स। ठीक है, सो अगर आपके वो आपको अटेंशन मैकेनिज्म कैलकुलेट करना है और आपके पास क्यू, के और वी मैट्रिसेस हैं तो उसका फॉर्मूला होता है softmax of Q K T divided by root over of D K into V. This is the final attention model जो ट्रांसफॉर्मर्स में यूज होता है। काफी डिटेल में हमने kind of I can proudly say first principle से चीजें डिस्कवर की हैं। तो कमेंट में लिख के बताना कि आपको इतना डिटेल्ड अप्रोच पसंद आया या फिर हम शॉर्टन करें इस पूरे के पूरे फॉर्म को। आ, मेरा गोल तो हमेशा एक ही रहेगा कि आपको इस तरीके से चीज़ें सिखा देना कि आपको ऐसा लगने लगे कि आपने ही इन्वेंट किया है। यही मेरा काम है एज अ टीचर। तो I hope मैं वो काम कर रहा हूँ और I really hope आपको ये पसंद भी आ रहा है। तो प्लीज़ कमेंट में एक बार लिख के बताना कि यार ये थोड़ा ज़्यादा ही हो गया, <laughs> इतना भी एक्सप्लेन नहीं करना था, या फिर you are actually fine and you feel कि हाँ यार इस लेवल पे जब एक्सप्लेनेशन मिलेगा तो मेरा अंडरस्टैंडिंग और डीपन होगा और फिर मैं और बढ़िया तरीके से प्रॉब्लम्स को टैकल कर पाऊंगा। सो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।